नमस्कार मित्रों, Elwin classes के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम विवेक है। तमिलनाडु में जहरीली शराब पीने से 30 से ज़्यादा लोगों की मृत्यु हो गई है और 100 से ज़्यादा लोग गंभीर रूप से बीमार हैं। तो यह मामला अपने आप में त्रासदी का रूप ले लेता है। तो आज हम जानेंगे कि जहरीली शराब क्या होती है, जिसको Spurious Liquor कहा जाता है, और कैसे बनाई जाती है। शराब बनाने की जो घरेलू विधि है, जो ब्रांडेड शराब होती है उससे अलग हटकर वह कैसे बनाई जाती है। जो शराब बनाने की, उत्पादन करने की दो विधियां हैं, किण्वन विधि और, और <clears throat> आसवन विधि। उन दोनों विधियों को जानेंगे। उन विधियों में किन कमियों के कारण यह जो हमारी शराब होती है वो जहरीली शराब हो जाती है। तो आइए हम अपने इस सेशन को प्रारंभ करने से पहले इसको टाइटल को जानते हैं। तमिलनाडु में जहरीली शराब की त्रासदी, जानिए पूरा मामला। के बात को समझते हैं। चर्चा के जो हमारे बिंदु होंगे उसमें खबर क्या है। खबर को हमने जाना कि तमिलनाडु में जहरीली शराब पीने से चौंतीस से ज़्यादा लोगों की मृत्यु हो गई है और सौ से ज़्यादा लोग बीमार हैं, तो इसलिए यह चर्चा में है। hooch क्या होता है, hooch शब्द बार बार आएगा, तो hooch जिसको हम जहरीली शराब कहते हैं, जहरीली शराब का एक नाम hooch भी होता है। hooch की उत्पत्ति कब हुई, क्या यह किसके नाम से पड़ा, इनके बारे में भी जानेंगे। और साथ ही जानते हैं कि शराब का उत्पादन अर्थात लीकर का प्रोडक्शन और लीकर को कैसे बनाया जाता है, उसकी कौन-कौन सी विधियां हैं और वो कौन-कौन सी कमियां हो जाती हैं कि जो शराब होती है, अल्कोहल होता है, वह जहरीला रूप धारण कर लेता है। उसके बाद शराब कब जानलेवा होती है और जब जहरीला हो जाता है तो उसका प्रभाव भी होगा और दुष्प्रभाव भी होगा। जब दुष्प्रभाव होगा तो उसका उपचार भी होगा। तो इन सारे बिंदुओं पर आइए एक एक करके बात करते हैं। अब बात करते हैं कि क्या होती है जहरीली शराब। जहरीली शराब जिसको हम hooch की नाम देते हैं, hooch मतलब घटिया प्रकार की शराब। hooch का शब्द का ही प्रयोग होता है घटिया किस्म की शराब के लिए कि जो शराब जो हमारे शरीर के लिए दुष्प्रभाव का काम करे, दुष्प्रभावी हो, वैसे कोई भी शराब शरीर को नुकसान ही पहुंचाती है। जो hooch शब्द है वो हुचिनो शब्द से बना है। हुचिनो अलास्का की एक जनजाति थी, वही इस प्रकार की शराब का उपयोग करती थी, बनाती थी, उत्पादन करती थी और उसी अलास्का की जनजाति हुचिनो के नाम पर hooch नाम आ गया, जो घटिया किस्म की शराब के लिए उपयोग में, प्रयोग में लाया जाता है। जो ब्रांडेड शराब के विपरीत इसे परिष्कृत उपकरणों, इसे बिना परिष्कृत उपकरणों और बिना उच्च गुणवत्ता नियंत्रण वाले कारखानों में तैयार किया जाता है। और जो hooch होता है मतलब घटिया किस्म की शराब को बहुत ज़्यादा कच्चे वातावरण में बनाया जाता है और इसे बनाने के लिए गलत तरीके से तैयार किया जाए तो यह जानलेवा हो जाता है। और जो बनाने का रफ तरीका होता है और बनाने का गलत तरीका मतलब तापमान कितना रखना है, कितने देर तक उसको उबालना है, इसमें क्या मिलाना है, क्या नहीं मिलाना है, अगर कहीं पर भी कमी होती है और कहीं पर भी रफ यूज होता है उसका, तो यह एक घटिया और जानलेवा शराब के रूप में परिवर्तित हो जाती है। यही वो कारण रहे होंगे जो तमिलनाडु में यह शराब पीने के बाद लोगों की मौत हो गई। शराब का उत्पादन करने की दो बुनियादी प्रक्रियाएं होती है। एक होता है किण्वन, किण्वन जिसको फर्मेंटेशन कहते हैं, और एक दूसरा होता है आसवन जिसको डिस्टिलेशन कहते हैं। तो किण्वन में क्या होता है, किण्वन में जो जैसे चावल है, चावल को धो के और उसमें जो शर्करा होती है, चीनी होती है, उसको अलग कर लेते हैं। चीनी को हमने अलग किया, चीनी में खमीर को मिला दिया, खमीर मिला के उसको जब हम गर्म करते हैं और बंद कमरे में रख देते हैं तो वह एल्कोहल का रूप लेने लगता है। वही बात करते हैं कि किण्वन जो होता है, अनाज से शर्करा निकाल लिया जाता है किण्वन के माध्यम से, पानी विलयन हो जाता है और खमीर जो होता है मिश्रण नियंत्रित ताप पर बिना सूर्य की रोशनी के रख दिया जाता है ताकि खमीर और शर्करा मिलकर एल्कोहल में बदल सके और किण्वन जारी रहता है। अल्कोहल का स्तर धीरे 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 बढ़ता रहता है और वह हमारी शराब बन जाती है। जो यह शराब बनाने की सदियों पुरानी परंपरा है, जो जनजातियाँ होती हैं, अधिकतर आंध्र प्रदेश और झारखंड वाला जो आप और बिहार का कुछ हिस्सा है उसको आप देखेंगे तो जो जनजातियाँ ईंट भट्ठे और लेबर का काम करती हैं भट्ठों पर रहकर, वह इस प्रकार की शराब और इस विधि से निर्मित करती हैं। अब जो दूसरी विधि है उसको हम डिस्टिलेशन कहते हैं, आसवन विधि कहते हैं। इसमें क्या कहते हैं, जो किण्वित तरल होता है उसको गर्म करके उसकी वाष्प को एकत्रित किया जाता है और उस वाष्प को पुनः तरल करके शराब बनाया जाता है। अब क्या होता है, वाष्पीकरण और संघनन की प्रक्रिया होती है। उपयोग करके किण्वित मिश्रण से एल्कोहल भौतिक रूप से अलग करने की प्रक्रिया को आसवन कहते हैं। अब देखिए आसवन क्या होता है, जैसे अगर हम पानी को उबाले और जब वह भाप बन गया तो भाप को एक पाइप के माध्यम से दूसरे बर्तन में रख ले और उसको पुनः तरल कर ले, इसी को हम आसवन विधि कहते हैं। तो जो इस प्रकार से शराब का उत्पादन होता है वो आसवन विधि से होता है। जो किण्वित तरल पदार्थ होता है उसको गर्म करते हैं, भाप निकलता है, उस, उस भाप को पाइप के माध्यम से दूसरे जार में रखा जाता है और जार में रखने के बाद वह एल्कोहल का रूप ले लेता है। आइए इसकी प्रक्रिया को थोड़ा विस्तृत रूप से समझें। यह आसवन विधि के द्वारा तरल पदार्थ, भाप से तरल पदार्थ करने की जो अलग प्रक्रिया होती है वह विभिन्न भागों के क्वथनांक अलग-अलग होते हैं। देखिए, जैसे कोई भी चावल है, चावल से शर्करा को निकाले, उसमें खमीर को मिलाए, किण्वित किया गया और आसवन विधि से उसको आगे बढ़ाया जा रहा है, तो उसमें जो तत्व होंगे, कई तत्व कम ही टेम्परेचर पर क्वथनांक मतलब भाप में बदल जाएंगे, कई उससे ज़्यादा टेम्परेचर पर भाप में बदलेंगे। तो जो उसकी मात्रा होती है उस मात्रा का अमेल मतलब जो अनुपात होता है वही अगर अलग-अलग हो गया तो क्या हो जाता है, वही हूच मतलब जहरीली शराब का रूप ले लेता है। अब देखिए सेटअप बहुत ही बुनियादी है। अक्सर सिर्फ एक बड़ा बर्तन होता है जहाँ पर इसको उबाला जाता है, एक पाइप से अल्कोहल को ये होता है, यहाँ पर आग दिया जाएगा, पाइप से अल्कोहल को निकाला गया, यहाँ पर रख दिया गया, ये भाप होता है बस। जहाँ सांद्रित अल्कोहल को संघनित कर लिया जाता है। अधिक शक्तिशाली अल्कोहल का उत्पादन करने के लिए आसवन को कई बार किया जाता है। पुनः जो तरल पदार्थ हो गया उसको फिर गर्म किया जाएगा, भाप बनाया जाएगा, फिर उसको तरल पदार्थ बनाया जाएगा, तो जो अल्कोहल होगा और उसकी मतलब उसकी गुणवत्ता और बढ़ जाएगी, मतलब और तगड़ी अल्कोहल हो जाएगी।
जहरीली हो जाती है। तो इसके बारे में मेथेनॉल का उत्पादन सही तापमान और सही समय तक गर्म नहीं करेंगे तो मेथेनॉल का मात्रा जो होता है अल्कोहल में ज़्यादा हो जाता है तो वह जहरीला हो जाता है। देखिए, अवांछित और हानिकारक रसायनों का उत्पादन करने के लिए अब मेथेनॉल का जो क्वथनांक होता है वो चौंसठ दशमलव सात डिग्री सेल्सियस होता है और एथेनॉल का अठहत्तर दशमलव तीन सात डिग्री सेल्सियस। दोनों एक ही जगह से निकलते हैं, उनका जो सोर्स होता है। तो सही तरीके से अगर नियंत्रण नहीं किया जाता है तो मेथेनॉल का अधिक मात्रा में सांद्रण हो जाता है। अगर सही तरीके से नहीं किया गया तो मान लीजिए कि 100 एम एल में मेथेनॉल चाहिए 30 एम एल और टेम्परेचर ज़्यादा दे दिया गया और ये ज़्यादा आके और 100 एम एल में यह 50 एम एल हो गया, 60 एम एल हो गया, तो यही शराब क्या हो जाती है, जहरीली हो जाती है। वही कह रहा है कि जो अंतिम उत्पादन को अत्यधिक विषाक्त बना देता है, अत्यंत जहरीला, गंभीर स्वास्थ्य समस्याएं इससे होती है, तांत्रिक तंत्र हमारा नर्वस सिस्टम खराब हो जाता है, कभी-कभी यह मृत्यु का कारण बनता है। यही वो परिस्थितियां रही होंगी जिससे तमिलनाडु में 30 से ज़्यादा लोगों की मृत्यु हो गई है जहरीली शराब पीने से। हमारी जो आँख होती है, जो इसमें ऑप्टिकल नर्व होती है, वह खराब हो जाती है और हमें धुंधला दिखाई देने लगता है, कभी-कभी तो दृष्टि भी हमारी समाप्त हो जाती है। और उसके पीछे क्या कारण होता है? गैर स्वच्छ और असुरक्षित उत्पादन की प्रक्रियाएं होती है, अस्वच्छ उपकरण और कंटेनर, हानिकारक बैक्टीरिया और जो हानिकारक बैक्टीरिया होते हैं, जीवाणु होते हैं, बार बार किण्वित होते हैं, साफ नहीं किया जाता है, तो ये भी एक कारण रहता है। साथ ही साथ कभी-कभी शराब में विभिन्न हानिकारक रसायन और औद्योगिक अल्कोहल को मिला दिया जाता है कि जो शराब है, अल्कोहल है, उसकी गुणवत्ता ज़्यादा हो जाए। सड़े गले फलों फल को डाल दिया जाता है, सब्जियों को डाल दिया जाता है, ये भी शराब को जहरीली शराब बना देता है। का स्टेप होता है वह होता है उचित सुरक्षा उपायों का अभाव। जैसे मेथेनॉल चौंसठ दशमलव सात डिग्री सेल्सियस पर गर्म होता है, एथेनॉल वह अड़सठ डिग्री से ज़्यादा टेम्परेचर पर ये क्वथनांक रूप में मतलब भाप बनता है, तो इसका बेमेल जो होता है वही क्या होता है, नुकसानदायी होता है। अब दुष्प्रभाव क्या होता है? दुष्प्रभाव ये होता है कि जो हमारा दृष्टि दोष होता है, जो ऑप्टिकल नर्व होती है देखने वाली, उससे धुंधला, उसको क्षति पहुंचेगा, धुंधला दिखाई देगा, दृष्टि का खोना हो जाएगा या अंधापन हो जाएगा। उच्च विषाक्तता, मेथेनॉल के विषाक्त मोटा जो मोटा मेटाबोलाइट्स होते हैं वो शरीर के विभिन्न अंगों, मस्तिष्क, नेत्र और यकृत के लिए दुष्प्रभावी होते हैं, दुष्प्रभाव डालते हैं। वहीं चयापचय अम्लरक्तता मतलब मेटाबॉलिक एसिडो जो एसिडोसिस होते हैं, मेथेनॉल का पाचन होने पर फार्मिक एसिड शरीर में बनता है, शरीर में अम्लता को बढ़ा देता है, सांस लेने में कठिनाई होती है, उल्टी, पेट दर्द और कमजोरी शामिल होता है। जो स्नायविक समस्याएं होती है इसमें सिरदर्द, चक्कर आना, भ्रम, बेहोशी और दौरे पड़ते हैं। इतने दुष्प्रभाव है, कोई भी शराब क्यों पीना जब इतने उसके नुकसान हैं। उपचार की बात करते हैं तो उपचार में ये फोमेपिजोल जो एंजाइम अवरोधक होता है, मेथेनॉल को विषाक्त फार्मिक एसिड में बदलने से रोकता है, बहुत ही महंगा उपचार है और भारत में अल्प मात्रा में उपलब्ध है। एथेनॉल की बात कर लेते हैं, उपचार में यह विधि उपयोग में लाई जाती है। इथेनॉल मेथेनॉल के साथ प्रतिस्पर्धा करता है, फार्मिक एसिड में परिवर्तित होने से रोकता है, जिससे क्या होता है, नसों के माध्यम से इथेनॉल और पानी के मिश्रण के रूप में चला जाता है और मेथेनॉल की मात्रा को कम कर देता है और जान बचाई जा सकती है। डायलिसिस, डायलिसिस समझते ही हैं, गंभीर मामलों में उपचार में लाने की एक विधि है जिसमें हम अपने खून को, रक्त को स्वच्छ करते हैं, रक्त से जो अवशिष्ट होता है उसको बाहर निकाल देते हैं। इसके बाद कुछ सहायक चिकित्सा भी है, इसमें तरल पदार्थों का प्रबंधन किया जाता है, इलेक्ट्रोलाइट्स का संतुलन किया जाता है और आवश्यकता अनुसार वेंटिलेटरी सपोर्ट भी शामिल है। ये रहा पूरा जो तमिलनाडु में शराब पीने से, जहरीली शराब पीने से तीस से ज़्यादा व्यक्तियों की मृत्यु हुई है और सौ से ज़्यादा लोग गंभीर रूप से बीमार हैं, हॉस्पिटलाइज्ड हैं। तो जहरीली शराब क्या होती है, शराब बनाने की, शराब उत्पादन की कौन-कौन सी विधियां हैं, विधियों में किस स्टेप की कमी या अनदेखी करने से इस प्रकार की गंभीर समस्या उत्पन्न हो जाती है, उसके क्या दुष्प्रभाव है, दुष्प्रभाव से कैसे बचा जा सकता है, उपचार क्या है, इन सारे तत्वों को हमने जाना। आपको हमारा यह वीडियो सेशन कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर आप हमारे नए पाठक, नए दर्शक, नए श्रोता हैं तो चैनल से जुड़िए, बेल आइकन का बटन दबाइए ताकि जितनी वीडियो की नोटिफिकेशन आए आप तक पहुंचे और आप उसका लाभ उठा सकें। पुनः मिलते हैं नई कक्षाओं के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।